Hello my dear friends, welcome to my channel Abhay lecture. आज की क्लास में बिहार बोर्ड पार्ट टू की बहुत ही अच्छी एक कहानी पढ़ने जा रहे हैं, जिस कहानी का नाम है उसने कहा था, जो कि लिखा गया है चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा। तो my dear friends, सबसे पहले चैप्टर को शुरू करने से पहले हम लोग लेखक के बारे में ध्यान से पढ़ेंगे, क्योंकि एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन लेखक से ही आते हैं और कहानी से भी आते हैं। तो हम लोग लेखक के बारे में जानते हैं ताकि एक भी प्रश्न हमारा छूटे नहीं। तो पंडित श्री चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जन्म हुआ है सात जुलाई अठारह सौ तिरासी को पुरानी बस्ती जयपुर स्थान में जन्म हुआ है। ओके my dear friends, और इनका निधन हुआ है बारह सितंबर उन्नीस सौ बाईस को। मूल निवास है, यानी ये निवास रख कहाँ करते हैं तो गुलेर नामक ग्राम है, इसीलिए इनका नाम गुलेरी पड़ गया है। जो कि गुलेर ये गांव जिला कांगड़ा में पड़ता है और हिमाचल प्रदेश राज्य में पड़ता है। अब आपसे यहाँ पर सवाल पूछा जा सकता है कि इनका जन्म कहाँ हुआ है, तो जयपुर बस्ती जयपुर राजस्थान में हुआ है। और ये रहने कहाँ के रहने वाले हैं, तो गुलेर के लिए होने वाले हैं। ओके my dear friends, अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, क्योंकि चैप्टर को पढ़ने के बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव का भी वीडियो लेकर आएंगे ताकि आपका हर तैयारी जो है बहुत ही अच्छी तरीके से चलता रहे। पिताजी का नाम है पंडित शिवराम। इनकी शिक्षा हुई है बचपन में संस्कृत की शिक्षा इन्होंने की है। सबसे पहले ये संस्कृत पढ़े हैं। उसके बाद इन्होंने अठारह सौ निन्यानवे में इलाहाबाद और विश्वविद्यालय कोलकाता विश्वविद्यालय से इन्होंने एंट्रेंस से मैट्रिक किया। उसके बाद उन्नीस सौ एक में विश्व कोलकाता विश्वविद्यालय से इंटरमीडिएट किया। उसके बाद फिर इन्होंने उन्नीस सौ तीन में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से बीए किया है। My dear friends, BA किया है यानी बैचलर ऑफ आर्ट्स किया है। अब इनकी जो बहुत सारी कुछ कहानियां हैं, कहानियां हैं। सबसे पहली कहानी है बुद्धू का कांटा, जो कि उन्नीस सौ ग्यारह में लिखी गई है। सुखमय जीवन, ये भी उन्नीस सौ ग्यारह में लिखी गई। उसने कहा था उन्नीस सौ पंद्रह में लिखी गई है, ये ज़रूर याद कीजिएगा। My dear friends, उस चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी के द्वारा लिखी गई कहानी तीन लिखी गई है, ठीक है। इन्होंने तीन कहानियाँ लिखी हैं और यही तीन कहानी, ये कहानी पूछी गई है ऑब्जेक्टिव में।
अगर आप यहाँ पर अच्छे से ध्यान से देखिए, फिर हम लोग ऑब्जेक्टिव का भी वीडियो लेकर आएंगे। निबंध भी इन्होंने लिखा है, बहुत सारे निबंध लिखे हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट निबंध हम आपको बता रहे हैं। कछुआ धर्म, काशी की नींद और काशी के नुपुर, संस्मरण, बापू अयोध्या के प्रसाद के संस्मरण भी हैं, इनका यादगार भी लिखा गया है, जाति, राजनीति और धर्म से भी लिखा गया है, बंग भंग धर्म संकट काव्य भी है, प्रार्थना, भारत की जय, Suniti. Okay my dear friends, तो ये था हमारा चंद्र शर्मा गुलेरी जी के बारे में। अब ज़्यादा देर न करते हुए हम लोग कहानी को शुरू करते हैं। तो कहानी शुरू होता है चंद्र शर्मा गुलेरी जी की कहानी उसने कहा था। ये कहानी शुरू होता है अमृतसर के भीड़ भाड़ बाजार से। बहुत ही एक अच्छी कहानी है और ये इतनी अच्छी कहानी है कि ये उपन्यास, इस कहानी पर एक मूवी बन चुकी है। अगर आपको मूवी देखना है तो आप उसने कहा था मूवी भी देख सकते हैं। बहुत ही पुरानी मूवी है, ब्लैक एंड वाइट मूवी है, आप वो मूवी भी देख सकते हैं। जो कि कहानी की शुरुआत होती है अमृतसर के भीड़ भाड़ बाजार से शुरू होती है, जहां बारह वर्ष का लड़का एक रहता है और आठ वर्ष की लड़की रहती है। My dear friends, लड़का का नाम जो आगे है हम लोग कहानी के आगे जानेंगे, क्योंकि अगर कहानी की शुरुआत में ही जान जाएंगे तो सारा चीज़ हमारा जो रहेगा वो पता नहीं चल पाएगा और कहानी में कोई रोमांच नहीं रहेगा। तो धीरे धीरे कहानी सुनते हैं, बहुत ही अच्छी कहानी और रोमांटिक कहानी है। जहां बारह वर्ष का लड़का एक आठ वर्ष की लड़की को टांगे के नीचे आने से बचाता है। ध्यान से सुनते रहिए, बिल्कुल आपको एक मूवी की तरह लगेगा। लड़का लड़की से पूछता है, क्या तेरी मंगनी हो गई? तो लड़का लड़की से पूछता है, क्या तेरी मंगनी हो गई? किताब में कुड़माई लिखा हुआ है और कुड़माई शब्द का अर्थ होता है मंगनी, पूछा जा सकता है आपसे। इस पर लड़की धत कहकर भाग जाती है। अक्सर लड़कियां से कुछ अगर पूछा जाता है ऐसी शादी और चीज़ों की बातें तो बहुत ही शर्मा जाती हैं। तो लड़की धत कहकर भाग जाती है। दोनों बाजार में अक्सर कभी सब्जी वाले तो कभी दूध वाले के यहाँ मिलते रहते हैं। अब ऐसे भी कभी होता है कि बाजार में कभी ना कभी तो मिलवे करेंगे, तो ये क्या करते हैं, कभी सब्जी वाले के यहाँ कभी दूध वाले के यहाँ मिलते हैं। और लड़का कभी भी देखता है तो लड़की से बार बार यही प्रश्न पूछता है कि तेरी कुड़माई हो गई, और लड़की फिर भी वही चीज़ बोलती है और वो धत कहकर भाग जाती है। लेकिन बहुत समय के बाद जब लड़का पुनः उस लड़की से पूछता है क्या तेरी कुड़माई हो गई, तो वो कहती है, लड़की कह देती है कि हाँ मेरी कुड़माई हो गई, यानी मंगनी हो गई। My dear friends, यहाँ पर टाइपिंग करने में गलत हो गया है। तो हाँ मेरी मंगनी हो गई, यानी अब लड़की कह देती है हाँ। तो इस बात से लड़का जो है बहुत ही उदास हो जाता है।
और लड़का उदास हो जाता है। उदास होने के बाद इस कदर उदास हो जाता है, लगता है कि मानो उस पर बिजली गिर गई हो। बहुत ही दुखी हो जाता है। इतना दुखी हो जाता है कि अब उसको सूझबूझ खो देता है, समझ नहीं आता। जब वो अपने घर जाने लगता है तो घर जाने के वक्त वो बहुत सारी चीज़ों को इधर उधर देखने लगता है। कभी नाली में गिर जाता है, कभी एक लड़की से टकरा जाता है तो लड़की उसको कहती है कि तुम अंधे हो क्या। तो ऐसे ही बहुत सारा चीज़ों को करते हुए जाता है। कुत्ते मिलते हैं उसके घर के जाने में तो उनको मारने लगता है। तो बहुत सारा चीज़ करते हुए वो घर पहुंचता है। My dear friends, ये जो आपके सामने ये जो प्रस्तुत है पाठ, ये सारांश भी लिख सकते हैं आप। मैं आपको विस्तार से आपको बता रहा हूँ ताकि आपको चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और आप स्किप ना कीजिए, ऐसे ही देखते रहिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। अब जब इस घटना के बाद, बचपन की घटना के बाद, इस घटना के बाद बहुत साल बीत जाते हैं तो लड़का क्या करता है कि अब सेना में भर्ती हो जाता है, फौज में भर्ती हो जाता है और अंग्रेज़ों की ओर से फ्रांस में लड़ने जाता है। फ्रांस में लड़ने जाता है तो सेना में सूबेदार हजारा सिंह, जमादार लहना सिंह। अब हमारा जो हीरो है वो लहना सिंह है, यही बड़ा हो गया है, अब यही सेना में गया है। तो जमादार लहना सिंह, वजीरा सिंह और बोधा सिंह के बीच प्रेम, शौर्य और मस्ती की चर्चाएं चलती हैं। अब ये सब सभी लोग एक बैरक में, एक सेना में बैठे रहते हैं, एक दल में, और सूबेदार हजारा सिंह है, जमादार लहना सिंह जो कि हमारा हीरो है, नायक है, वजीरा सिंह और बोधा सिंह के बीच जब सभी लोग बातचीत करते रहते हैं, अपनी मस्ती भरी चर्चाएं चलती रहती हैं। तब तक युद्ध में ऐसे युद्ध चलती रहती है, तभी क्या होता है कि इनका दोस्त, इनका साथी जो है बोधा सिंह बीमार होता रहता है, बीमार हो जाता है और उसका ख्याल क्या करता है लहना सिंह, उसका पूरा तरह ख्याल रखता है। सूबेदार हजारा सिंह के बुलाने पर जब लहना सिंह उनके घर जाता है तो यहाँ कहानी my dear friends ये है कि जब बोधा सिंह बीमार हो जाता है तो बोधा सिंह जो है वो लड़का है, यानी सूबेदार हजारा सिंह का लड़का है। और सूबेदार हजारा सिंह जब इनको देखते हैं कि मेरे लड़के का और बहुत सारा चीज़ का मतलब ध्यान रखता है सारे चीज़ों का, तो जब ये छुट्टी पर जाते हैं गांव की तरफ तो उसी गांव के बीच, लहना सिंह के गांव के बीच भी सूबेदार का बहुत उनके ही नज़दीक में गांव पड़ता है। तब तक इनकी खबर आ जाती है कि युद्ध पे जाने के लिए। तो वहाँ युद्ध पे जाने से पहले क्या होता है कि वो उनको खबर देते हैं तो वो उनको घर पहुंच जाते हैं। और घर पहुंचते पर क्या पता चलता है कि जब पता चलता है कि सूबेदारनी को कि उनके बच्चे का ख्याल एक उनके ही साथी एक रखता है, तो क्या करती है कि सूबेदार हजारा सिंह के बुलाने पर जब लहना सिंह उनके घर चले जाता है बुलाने पर, तो सूबेदारनी यानी सूबेदार की पत्नी जो है सूबेदारनी लहना सिंह को पहचान लेती है और उसे बुलाकर कहती है कि जिस प्रकार तुमने मेरी बचपन में रक्षा की थी वैसे ही हम दोनों यानी मेरे परिवार को बचाना। और ऐसे ही करते हुए जब युद्ध पर जाते हैं और वहाँ उनकी जब लड़ाई होती है दुश्मन से, तो उसके बेटे और उसके परिवार को बचाते हुए वो अपने सीने पर, अपने शरीर पर गोली खा लेता है और वो मर जाता है, शहीद हो जाता है और लहना सिंह की मृत्यु हो जाती है। और लहना सिंह वजीरा सिंह के गोद में अपने प्राण त्याग देता है और वो इस प्रकार वो मर जाता है। और वो कहता रहता है कि उसने कहा था, और कहानी जो है उसने कहा था यानी उस लड़की ने, उस सूबेदारनी ने कहा था कि मेरे और मेरे परिवार का पूरी तरीके से रक्षा करना, जैसे मेरे और मेरे को रक्षा किए थे वैसे ही मेरे परिवार का भी रक्षा करना। तो इस प्रकार कहानी त्याग, प्रेम, देशभक्ति इत्यादि की भावनाएं प्रकट करती है। तो my dear friends, आप लोगों को ये कहानी कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आपको कैसा चाहिए वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay my dear friends, have a nice day.